हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बेटा बेस्ट पाँच सवाल ऑफ tir, मतलब total internal reflection पे बेस्ट पाँच सवाल जो आपको हेल्प करेगा tir को अच्छे से समझने में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेटा पहला सवाल। पहले सवाल स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें दोस्तों, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा पहला सवाल जो कि बहुत ही आसान है। क-, पहला सवाल कहता ये है कि light travel in a two media A and B with speed of 1.8 into ten to the power eight metre per second and 2.4 into ten to the power eight metre per second respectively, then the critical angle between them is, यानी इन दोनों मीडिया के बीच का क्रिटिकल एंगल क्या है। तो सबसे पहले बेटा एक बात बताओ कि क्रिटिकल एंगल का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है। क्रिटिकल एंगल का वैल्यू आप बोलोगे sir sine inverse mu rarer upon mu denser होता है। I hope कि ये फार्मूला आपको क्लियर होगा। अगर ये फार्मूला क्लियर है तो ये सवाल बहुत आसान है बेटा। अगर ये फार्मूला आप नहीं जानते हो तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे total internal reflection का वीडियो है, आप उसे चेकआउट कर सकते हो। चलिए तो सबसे पहले बेटा मीडिया ए जो है हमारे पास, उसमें स्पीड ऑफ लाइट कितना है बेटा, वहाँ पे स्पीड है बेटा 1.8 into ten to the power eight metre per second. क्या ये स्पीड है मीडियम ए में? तो बताइए कि इस मीडियम में refractive index कितना हो जाएगा, इस मीडिया का यानी इस मीडियम ए का refractive index कितना हो जाएगा बेटा, बताना ध्यान से। Refractive index होता है C upon V, C is speed of light, speed of light होता है बेटा three into ten to the power eight, three into ten to the power eight metre per second, और speed of light in medium A कितना है बेटा 1.8 into ten to the power eight. तो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गया और यहाँ क्या बचा थ्री अपॉन वन पॉइंट एट, इसी को हम लोग थर्टी अपॉन एट लिखेंगे और ये आ जाएगा बेटा, छः से काटेंगे तो ये आ जाएगा फाइव अपॉन थ्री। ऑलराइट, तो इसका मतलब refractive index ऑफ ए कितना आ गया बेटा, refractive index ऑफ ए आ गया आपका five upon three. Alright, similarly हम लोग refractive index ऑफ बी निकालेंगे। Refractive index ऑफ बी अगर निकालेंगे हम लोग तो क्या आएगा बेटा, स्पीड ऑफ लाइट क्या है three into ten to the power eight, और speed of light in media, medium B में कितना है two point four into ten to the power eight. तो टेन टू the power eight और टेन टू the power eight तो कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे आएगा थ्री अपॉन टू पॉइंट फोर और यहाँ पे आ जाएगा बेटा थर्टी अपॉन ट्वेंटी फोर। तो ये किससे कट जाएगा बेटा, ये कट जाएगा <clears throat> छः से, यानी इसका जो refractive index आया बेटा वो फाइव अपॉन फोर आया, उसका जो refractive index आया वो फाइव अपॉन फोर आया। एक बात बताओ बेटा कि इन दोनों में से refractive index किसका ज़्यादा है, यानी हम कह सकते हैं कि refractive index, हम कह सकते हैं कि refractive index of A is greater than refractive index of B. अरे refractive index of ए कितना है बेटा फाइव अपॉन थ्री और refractive index ऑफ बी कितना है फाइव अपॉन फोर। तो यहाँ पे हम refractive index of A is greater than refractive index of B है, इसका मतलब ये आपके लिए हो गया डेंसर और ये आपके लिए हो गया रेयरर, है ना। तो ये हो गया आपके लिए डेंसर और ये हो गया आपके लिए रेयरर। तो अब हम लोग फार्मूला में पुट करेंगे तो थीटा सी, तो यहाँ पे theta C will become sine inverse mu rarer का वैल्यू कितना है, म्यू रेयरर का वैल्यू है बेटा five upon four divide by mu denser का वैल्यू कितना है बेटा फाइव अपॉन थ्री। जब इसको आप सॉल्व करोगे तो theta C will becomes sine inverse three upon four. तो अब बताइए कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा बेटा, आप बताइए कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा। I think option number D will be the correct answer, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट Question पे हम लोग मूव करते हैं बेटा। नेक्स्ट Question हमारे पास है कि the wavelength of a light in two media X and Y is 500 angstrom and 700 angstrom, then the critical angle of X relative to Y will be. Alright, तो यहाँ पे हम लोग क्या जानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है बेटा, यहाँ पे देखना, यहाँ पे कुछ कंसेप्ट भी पता चलेगा हम लोगों को कि wavelength in, wavelength in media X जो है बेटा वो कितना है 3500 एंगस्ट्रम। उसी तरह वेवलेंथ इन मीडिया वाई जो है वो 7000 एंगस्ट्रम है। क्या मैं इसी लैम्डा को, चूँकि लाइट एक वेव को, अ, वेव प्रॉपर्टी को भी फॉलो करता है, तो हम लोग इसी चीज़ को हम लोग क्या हम velocity of x into frequency लिख सकता हूँ और इसी को मैं velocity of y into frequency लिख सकता हूँ। अब यहाँ धो-, सुनना है बेटा ध्यान से कि फ्रीक्वेंसी यहाँ पे और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी बेटा सेम है, क्योंकि लाइट जो है, लाइट का जो फ्रीक्वेंसी है वो बेसिकली चेंज नहीं होता है जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है। तो frequency never changes when it crosses from one medium to another medium, इसलिए मैंने दोनों फ्रीक्वेंसी को क्या लिया है बेटा, सेम लिया है। तो इन दोनों का अगर रेशियो अगर हम निकालें तो क्या आएगा बेटा, V X upon V Y will become one upon two, क्योंकि इसको डिवाइड करेंगे तो ये कट जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि V X is equal to V X is equal to, या फिर हम कह सकते हैं कि twice of V X is equal to V Y, twice of V X cross multiply कर दिया यार, twice of V X equal to V Y. तो अब बताओ यहाँ से हम कह सकते हैं कि V Y is greater than V X, V Y is greater than V X, V Y, V Y is, V Y is greater than V X. तो इसका मतलब ये हुआ बेटा कि वेलोसिटी इन वाई ज़्यादा है और वेलोसिटी इन मीडियम एक्स जो है बेटा वो कम है। इसका मतलब ये हो गया आपके लिए रेयरर और ये आपके लिए हो गया बेटा डेंसर, क्योंकि डेंसर मीडियम में लाइट का स्पीड वो घट जाता है और रेयरर मीडियम में लाइट का स्पीड बढ़ जाता है। तो स्पीड इन वाई मीडियम हमारा ज़्यादा है तो ये रेयरर मीडियम हो गया, speed of light in medium X वो कम है इसलिए डेंसर मीडियम हो गया। ऑलराइट, तो अब हम लोग चलते हैं बेटा क्रिटिकल एंगल निकालने के लिए। क्रिटिकल एंगल कहता है sine inverse mu rarer upon mu denser. क्या मैं इसी चीज़ को साइन इनवर्स म्यू रेयरर को C upon velocity of rarer बोल सकता हूँ? यहाँ पे C upon velocity of denser भी मैं कह सकता हूँ, है ना। तो यहाँ से थीटा सी आ जाएगा बेटा, सी सी कैंसिल आउट हो जाएगा, sine inverse V velocity of light in denser medium और velocity of dine, velocity of light in rarer medium. क्या हम यहाँ से कह सकते हैं कि, कि यहाँ से हम कह सकते हैं कि theta C is equal to sine inverse, sine inverse, sine inverse हमारे पास क्या है बेटा, V X upon V Y which is equal to sine inverse one upon two will become sine inverse one by two is equal to thirty degree. तो थीटा सी हमारे पास जो आ गया बेटा, थीटा सी जो आ गया हमारे पास वो आ गया थर्टी डिग्री। तो hence thirty degree is your answer, this will be the correct answer.
अब आते हैं बेटा थर्ड Question पे। थर्ड Question ये कह रहा है कि an optical fibre consist of a core of refractive index mu one surrounded by the cladding of refractive index mu two which is less than mu one. A beam of light enters from air at an angle alpha with axis of fiber. The highest alpha for which ray can be traveled through a fiber is. मतलब ये हुआ कि अल्फा का वो मैक्सिमम वैल्यू निकालना है जिस पर ये जो रे है जो अंदर ही अंदर टोटली इंटरनल रिफ्लेक्टेड हो जाए, मतलब tir हो जाए। आया समझ में क्या? तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं बेटा, डायग्राम बनाते हैं। Question को आप एक बार फिर से पढ़ लेना, Question बहुत आसान है। मतलब निकालना है हमको अल्फा का वो मैक्सिमम वैल्यू जिस पर जो रेज ऑफ लाइट है वो refractive index 1 में जो 1 है जो फाइबर उसी में total internal reflection हो जाए। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, डायग्राम बनाते हैं बेटा। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, डायग्राम बनाएंगे। डायग्राम कुछ हमारे लिए कुछ इस तरह से है। ऑलराइट, अब बताओ बेटा यहाँ ध्यान से कि refractive index, refractive index, refractive index इसका कितना है म्यू वन और इसका refractive index कितना है म्यू टू। और हम लोग जानते हैं कि mu one is greater than mu two, यानी हम कह सकते हैं कि refractive index जो है बेटा वो mu one is greater than, is greater than mu two, alright, greater than mu two है। तो एक लाइट यहाँ से बेसिकली ये जो लाइट है यहाँ पे कुछ इस तरह से अल्फा एंगल पे जा रहा है एयर से। तो बताओ यहाँ पे लाइट रेज जो है वो एयर से डेंसर मीडियम जा रहा है, तो ये क्या होगा बेटा, थोड़ा सा नॉर्मल की तरफ क्या होगा, झुकेगा। और फिर यहाँ से, यहाँ से जो एक नॉर्मल है बेटा उस पर क्या हो जाएगा, यहाँ पे tir हो जाएगा। नॉर्मल पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे tir हो जाएगा। तो ये लेट सपोज इस एंगल को हमने क्या मान लिया, इस एंगल को हमने आर मान लिया। अगर यहाँ पे tir हो रहा है, अगर यहाँ पे tir हो रहा है, इसका मतलब this must be critical angle, this must be critical angle, alright. तो यहाँ पे हमको क्या करवाना है बेटा, tir कराना है, मतलब अल्फा का वो मैक्सिमम वैल्यू बताना है ताकि यहाँ पे tir एक बार हो जाए तो फिर फर्दर इसी के अंदर वो tir होता चला जाएगा, है ना।
तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बेटा स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ को इस्तेमाल करेंगे हम लोग, स्नेल्स लॉ को इस्तेमाल करेंगे, स्नेल्स लॉ हम लोग इसमें इस्तेमाल करेंगे। लिखेंगे इंसिडेंट लाइट रेज का है बेटा एयर में, तो एयर का refractive index होता है बेटा one, one into sine of alpha is equal to mu one sine of R. तो देखो यहाँ ध्यान से बेटा, अल्फा का मैक्सिमम वैल्यू निकालना है तो इसका मतलब अल्फा को जैसे जैसे बढ़ाएंगे क्या हमारे पास आर भी बढ़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे अल्फा को बढ़ाएंगे वैसे वैसे हमारे पास आर भी बढ़ेगा। तो एक पर्टिकुलर वैल्यू जो है बेटा वो अल्फा का क्या होगा बेटा, एक अल्फा मैक्सिमम आएगा, तो उसी इंस्टेंट पर हमारे पास आर मैक्सिमम भी होगा, उसी इंस्टेंट पर क्या होगा हमारे पास आर मैक्सिमम भी होगा। तो अगर हम इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को कुछ इस तरह से भी लिख दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Sine of alpha maximum is equal to mu one sine of R maximum, क्योंकि पर्टिकुलर इंस्टेंट पर अल्फा का जो मैक्सिमम वैल्यू हुआ उसी इंस्टेंट पर tir होना है, है ना। तो ये कंडीशन यहाँ से आ गया। इसको हम लोग क्या करते हैं बेटा, एक स्टेप यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं बेटा, इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। अब आते हैं हम लोग बेटा tir के कंडीशन को। यहाँ पे हम लोग को क्या करवाना है, tir करवाना है, ताकि ये अंदर ही अंदर रिफ्लेक्ट हो जाए। तो थीटा सी जो होगा बेटा वो किसके बराबर होगा, देखो तो ध्यान से, क्या theta C 90 minus R maximum के बराबर नहीं होगा क्या? देखो बेटा यहाँ से इस ट्रायंगल में देखो तो आप थीटा सी आर और ये बेटा क्या है 90 डिग्री, तो थीटा सी हम कह सकते हैं कि वो 90 माइनस आर मैक्सिमम के बराबर होगा। तो यहाँ पे हम लोग थीटा सी को क्या लिखते हैं, sine inverse mu rarer upon mu denser, है ना, is equal to 90 minus R max, है ना। अब देखो यहाँ ध्यान से, साइन इनवर्स म्यू रेयरर कौन सा है बेटा, mu rarer is basically mu two और म्यू डेंसर क्या है हमारे पास म्यू वन है, और ये क्या आ जाएगा बेटा 90 माइनस आर का मैक्सिमम वैल्यू, है ना। तो इसको फर्दर अगर हम लोग देखेंगे ध्यान से, क्या हम लोग इसको ऐसा ले सकते हैं क्या, mu two upon mu one is equal to sine of 90 minus R maximum, R max. इसी को हम लोग फर्दर आगे mu two upon mu one is equal to Cos of are max लिख सकते हैं, क्योंकि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है बेटा, कॉस थीटा होता है। तो यहाँ पे हमारे पास इक्वेशन नंबर 2 आ गया। क्या आ गया बेटा, इक्वेशन नंबर 2। हमको निकालना है किसी तरह से साइन अल्फा, यानी अल्फा का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर को 1 को क्या करेंगे बेटा, स्क्वायर करेंगे। इक्वेशन नंबर 1 को क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। स्क्वायरिंग से क्या पता चलेगा, देखो ध्यान से, sine square alpha maximum is equal to mu one square sine square R, sine square R maximum. तो इसको भी स्क्वायर करेंगे, इक्वेशन नंबर 1 को स्क्वायर किया तो इतना आया, उसी तरह हम लोग इसको भी स्क्वायर करेंगे तो ये कितना आएगा बेटा, म्यू टू का square upon mu one square is equal to cos square R max, cos square R max. अब देखो यहाँ ध्यान से बेटा, क्या हम इसको फर्दर एक स्टेप और आगे ले सकते हैं क्या, sine square alpha max is equal to mu one square, sine square R max को हम लोग 1 minus cos square R maximum लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं बेटा, ठीक है ना। तो इसको हम लोग फर्दर क्या लिखेंगे, sine square alpha, alpha maximum mu one square one minus, इसका वैल्यू यहाँ से उठा के यहाँ पे रख देंगे तो कितना आएगा, mu two square upon mu one square, कुछ इस तरह से। ऑलराइट, तो यहाँ पे क्या बनेगा बेटा, sine square alpha maximum is equal to, इसको अगर सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, mu one square minus mu two का स्क्वायर। अब देखो यहाँ ध्यान से, क्या अल्फा मैक्सिमम, क्या ये आया क्या बेटा, sine inverse root under mu one square minus mu two square. ये हमारा जो अल्फा का मैक्सिमम वैल्यू आया बेटा कितना आया, इतना आया। अल्फा का जो मैक्सिमम वैल्यू आया, अल्फा का जो मैक्सिमम वैल्यू आया वो sine inverse mu one square minus mu two square आया। तो ऑप्शन नंबर पहले चेक करते हैं बेटा, सबसे पहले कॉस इनवर्स म्यू टू ये तो हो नहीं सकता है। Option number is going to be your B is the correct answer. B हमारा क्या हो जाएगा बेटा, करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Question number fourth पे मूव करते हैं बेटा। A glass prism of refractive index 1.5 immersed in a water of refractive index 4 by 3, refer to figure. यहाँ पे आपको फिगर दिया है बेटा। अब light beam incident normally on the face of A B is totally reflected to reach face B C. मतलब ये जो आपका इंसिडेंट लाइट है वो नॉर्मली फॉल कर रहा है एक प्रिज्म में जिसका refractive index 1.5 है, जिसका refractive index क्या है बेटा 1.5 है, और यहाँ पे एक वाटर है जो कि जिसका refractive index four by three है। ऑलराइट, तो यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो लाइट एसी सरफेस से फॉल कर रहा है वो किस पे चला जाए बेटा, बीसी पे चला जाए। अगर बीसी पे जाना है तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे आपको 110% कि यहाँ पे आपको tir का फिनोमेना ऑब्जर्व करवाना पड़ेगा, यानी tir का कंडीशन करना पड़ेगा। यहाँ पे क्या होना चाहिए, tir होना चाहिए। तो इस सरफेस पे सबसे पहले हम लोग क्या बना लेते हैं बेटा, नॉर्मल बना लेते हैं। इस सरफेस पे हम लोग क्या बना लिए बेटा, एक नॉर्मल बना लिए। तो यह जो एंगल होगा आपका, ये जो एंगल होगा, ये जो एंगल होगा वो क्या होना चाहिए बेटा, थीटा सी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, थीटा सी होना चाहिए। और हम लोग जानते हैं कि ये जो सरफेस है बेटा, इस पे ये क्या है, 90 डिग्री, इस पे क्या है ये 90 डिग्री, इस पे क्या है बेटा ये 90 डिग्री। तो हम कह सकते हैं कि theta C, theta C is equal to theta. Theta C जो है वो थीटा के बराबर होना चाहिए। क्यों बेटा, क्योंकि ये थीटा है और ये क्या है आपका 90, तो ये क्या हो गया बेटा 90 माइनस थीटा। अगर ये 90 माइनस थीटा है तो theta C will become equals to theta. अब हम लोग क्रिटिकल एंगल फाइंड आउट करना है, तो क्रिटिकल एंगल क्या होता है बेटा, theta C is equal to sine inverse mu rarer upon mu denser. तो थीटा सी देखो ध्यान से, साइन इनवर्स म्यू रेयरर कितना है बेटा, कहाँ से कहाँ लाइट जा रहा है, light moves from glass medium to water medium, तो glass is denser and water is rarer. तो रेयरर मीडियम हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा, फोर अपॉन थ्री, और जो हमारे पास जो 1.5 है इसको हम लोग थ्री बाई टू लिख सकते हैं आराम से। तो बताइए कि थीटा सी, थीटा सी का जो वैल्यू आया वो कितना आया, sine inverse, sine inverse eight upon nine आ गया बेटा। तो हम कह सकते हैं कि sine of theta C is equal to eight upon nine, और वी कैन से दैट, और we can say that sine of theta, क्योंकि यहाँ से हम लोग जानते हैं कि थीटा और थीटा सी क्या है बेटा बराबर, तो थी-, साइन थीटा कितना आ गया बेटा एट अपॉन नाइन। ये तो हमारे पास क्या है बेटा वर्ज कंडीशन है, कम से कम थीटा सी से तो ज़्यादा ही होना चाहिए इस सरफेस पे लाइट को इस सरफेस पे आने के लिए। तो इसका मतलब इसका जो बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ऑलराइट, करेक्ट है, है ना। चलिए मूव करते हैं अब Question नंबर फिफ्थ पे। ऑलराइट, Question नंबर फिफ्थ जो है बेटा बहुत इंटरेस्टिंग है, आप देखो ध्यान से, बहुत मज़ा आने वाला है इस Question में। सबसे पहले क्या है, Question पढ़ते हैं बेटा। A point source of light is placed at the bottom of the vessel containing the liquid of refractive index five upon three, यानी अभी जो लिक्विड का refractive index है वो फाइव अपॉन थ्री है। A person is viewing the source from the above of the surface. There is an opaque disc of radius 1 centimeter floating on the surface of the liquid. The center of the disc lies vertically above the source S. The liquid from the vessel is gradually drained out through the tap. The maximum height of the liquid for which the source cannot be seen at all from above is. तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे बेटा, मतलब इस कंटेनर से लिक्विड को लगातार टेप के थ्रू निकाला जा रहा है। तो मान लेते हैं कि Question ये कह रहा है कि वो हाइट ऑफ वाटर बताइए जहां पर जो आदमी ऊपर बैठा हुआ है यहाँ पे इस पॉइंट पर, उसको कोई भी लाइट बाहर आता हुआ नहीं दिखे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बेटा, लेट सपोज किसी भी टी टाइम पे इसका जो हाइट होगा, इसका जो हाइट होगा बेटा उसको हम लोग क्या मान लेंगे, इसको हम लोग किसी भी टी टाइम पे इसका जो हाइट होगा बेटा वो एच मान लेंगे। कितना मान लिए बेटा, एच मान लिए। और सुनना यहाँ ध्यान से, अगर हम यहाँ से क्या करें बेटा, यहाँ से अगर हम लाइट को, यहाँ से हम लाइट को पास करें तो एटलीस्ट लाइट को अगर नहीं देखना है ऊपर वाले आदमी जो ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर है ऊपर में, तो एटलीस्ट इस वर्ज पर, इस वर्ज पर क्या होना चाहिए बेटा, टी आई आर होना चाहिए। इस वर्ज पर क्या होना चाहिए, टी आई आर होना चाहिए। इस वर्ज पर क्या होना चाहिए, टी आई आर होना चाहिए। तो ये जो एंगल निकल के आएगा बेटा वो वही होगा हमारे पास थीटा सी। इसी पर्टिकुलर एंगल पर क्या होगा, total internal reflection होगा। टोटल इंटरनल क्या होगा, reflection होगा। तो अब सुनना ध्यान से कि अगर ये थीटा सी है तो ये भी कितना होगा बेटा, थीटा सी, है ना। क्योंकि देखो बेटा यहाँ ध्यान से, अगर ये जो आपका प्लेट है बेटा, अगर यहाँ पे सोर्स ऑफ लाइट है, लेट सपोज यहाँ पे एक सोर्स ऑफ लाइट है, तो एटलीस्ट कम से कम इस वर्ज पे क्या होना चाहिए बेटा, tir होना चाहिए। इस वर्ज पर क्या होना चाहिए, tir होना चाहिए, ताकि लाइट जो है वो अंदर ही अंदर रिफ्लेक्ट हो जाए। अगर मान लेते हैं लाइट यहाँ से tir हुआ, यहाँ से क्या हुआ बेटा, यहाँ से tir हुआ, तो क्या होगा कि यहाँ से जो इसके बीच से जो लाइट आएगा वो tir नहीं हो पाएगा और वो बाहर निकल जाएगा यहाँ पे। तो इसका मतलब जैसे ही बाहर निकलेगा तो व्यूअर को दिखेगा लाइट, लेकिन दिखना नहीं चाहिए। तो इसका मतलब डिस्क के एज पर हमको क्या करना है बेटा, tir का फिनोमेना करवाना है। तो उस पर्टिकुलर टाइम पर जो हाइट होगा वाटर का वो हमें निकालना है। तो ये एंगल कितना आ गया बेटा, थीटा सी आ गया। और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्क का रेडियस है बेटा वो कितना दिया हुआ है, वो दिया हुआ है बेटा रेडियस है ना, डिस्क ऑफ रेडियस 1 सेंटीमीटर। तो ये बेटा क्या आ गया बेटा, 1 सेंटीमीटर आ गया। और ये जो हाइट है यहाँ से यहाँ तक का हाइट वो हमने कितना एज्यूम किया हुआ पर्टिकुलर टाइम पर, एच हाइट क्या हुआ है। तो हम सबसे पहले क्या निकालेंगे बेटा, थीटा सी निकालेंगे। Theta C is represented by sine inverse mu rarer upon mu denser. तो थीटा सी विल कम्स कितना आ जाएगा, comes out to be mu rarer कितना है बेटा 1, डेंसर कितना है फाइव अपॉन थ्री। तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, sine inverse three upon five which is equal to, याद करो बेटा thirty seven degree, which is equal to thirty seven degree. अब इसी चीज़ को हम लोग यहाँ से इस ट्रायंगल के नियम से लिख सकते हैं बेटा, क्या टैन ऑफ थीटा सी हम लोग क्या लिख सकते हैं, tan of theta C is लिख सकते हैं बेटा। इस ट्रायंगल में देखना ध्यान से, इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल में देखो ध्यान से, है ना, इस वाले ट्रायंगल में अगर हम लोग ध्यान से देखेंगे तो लिखेंगे बेटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर हमारा कितना है 1 सेंटीमीटर और बेस हमारा कितना है बेटा एच, और टेन थर्टी सेवन कितना होता है थ्री अपॉन फोर, कितना होता है tan thirty seven, three upon four. तो अब यहाँ से एच जो आ जाएगा वो आ जाएगा बेटा four upon three which is one point three three centimetre. तो इसका आंसर होना चाहिए बेटा one point three three centimetre. Yes, option number C हमारा is the correct answer. Alright, चलिए।